परमेश्वर के नाम की महिमा हो। हम लूका चौदह अध्याय बारह में से चौदह तक वचनों को पढ़ेंगे और इसमें से हम मनन करेंगे। तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा, जब तू दिन का या रात का भोज करे तो अपने मित्रों या भाइयों या कुटुंबियों या धनवान पड़ोसियों को न बुला, कहीं ऐसा न हो कि वे भी तुझे नेवता दे और तेरा बदला हो जाए। परंतु जब तू भोज करे तो कंगालों, टुंडों, लंगड़ों और अंधों को बुला, तब तू धन्य होगा, क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परंतु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा। हम प्रार्थना करेंगे। है स्वर्गीय पिता परमेश्वर, पिता आप हमसे इन वचनों के द्वारा बात करिए। पवित्र आत्मा, आप हमको इन वचनों में से आप हमें प्रकाशन दो। पवित्र आत्मा, आप हमको सिखाओ, इसमें जो खजाना छुपा हुआ है, जो प्रकाशन इसमें हमको वो सिखाओ। पवित्र आत्मा, आप हमको वो प्रकट करो, हम आपकी आवाज़ को सुन सके, आपको समझ सके। आप हमें मदद करो पवित्र आत्मा, आपकी आवाज़ को सुन सके, आपकी आवाज़ को हम समझ सके, हमें मदद करो पवित्र आत्मा। यीशु मसीह के नाम से मांगते हुए पिता, आमीन। तो ये दो तीन वचन में हम देखते हैं कि यीशु मसीह वो जिनके घर में वो भोजन करने के लिए वो भोज में गए हुए थे, वो वहाँ पे रोटी खाने गए हुए थे किसी फरीसी के घर में। तब वहाँ पे ये सब बातें हो रही हैं, हम देख रहे हैं। तो इसके पहले भी हम देखते हैं कि यीशु मसीह काफ़ी सारे चीज़ों को वो सिखाते हैं वहाँ पे कि कैसे हमें बैठना है, कहाँ पे जाकर बैठना है, ये सारी चीज़ें यीशु मसीह वहाँ पे उनको सिखाते हुए हम देख रहे हैं। तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि वो बोल रहे हैं कि जब भी कोई फीस्ट मतलब कोई खाना, कोई भोजन रख रहे हो आप, भोज रख रहे हो, कोई पार्टी रख रहे हो, तो वहाँ पे आप अपने परिवार वालों को, आपके धनवान पड़ोसियों को, आपके दोस्तों को, आपके भाई लोगों, आपके बहनों को मत बुलाओ, ऐसा करके यीशु मसीह यहाँ पे बोल रहे हैं। तो कुछ कुछ लोगों को ऐसा लगता होगा कि अरे यीशु मसीह ऐसे क्यों बोल रहे हैं, ये क्या बात कर रहे हैं, ऐसे करके कुछ कुछ लोगों को लग रहा होगा, लेकिन उन लोग गलत समझ रहे हैं। यहाँ पे यीशु मसीह क्या बोलना चाह रहे हैं उसको हमें सही तरीके से, यहाँ पे यीशु मसीह क्या कहना चाह रहे हैं उसको हमें सही तरीके से जानना चाहिए। तो तो यीशु मसीह यहाँ पे ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि तुम अपने भाइयों, अपने जो लोगों को उनको मत बुलाओ। और यीशु मसीह यहाँ पे किन को बुलाने बोल रहे हैं, तो किसको बुलाने बोल रहे हैं? यीशु मसीह बोल रहे हैं कि कंगालों को, लंगड़ों को, टुंडों को, अंधों को तुम लोग बुलाओ, क्योंकि हमारे हमारे लोग, हमारे रिश्तेदार, हमारे धनवान पड़ोसी हमको क्या करेंगे, वो बदला में वो हमको, क्योंकि हम सोचते हैं ना कि उन्होंने हमको बुलाया, हम भी उनको बुलाएँगे, हम भी उनको सामने से कुछ देंगे, उन्होंने हमको दिया है तो हमें भी देना, ऐसे करके हमारे अंदर चलता है, तो वो लोग हमको दे देंगे। लेकिन यीशु मसीह क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे जो लंगड़े लोग हैं, जो कंगाल लोग हैं, उन लोग क्या करेंगे, उन लोग हमको वापस कुछ दे नहीं पाएँगे। तो इन लोगों के लिए हमें करना ऐसे करके यीशु मसीह यहाँ पर बोल रहे हैं। तो ये काफ़ी मुश्किल चीज़ लगती है आजकल तो, क्योंकि आजकल हम क्या सोचते हैं कि हमारे, हम, हमारे मतलब से काम होना चाहिए, हमारे लिए ये काम हो जाना चाहिए। हम आजकल बड़े मतलबी रिश्ता हम लोग रखते हैं, क्योंकि, क्योंकि हम क्यों बुलाएँगे, हम धनवान पड़ोसी को अपने पार्टी में क्यों बुलाएँगे, क्योंकि एक माइंडसेट होगा ना हमारे अंदर, हम ऐसे हमारे अंदर एक विचार होगा कि हम इसको बुलाएँगे तो वो कुछ अच्छा हमारे लिए लाएगा सामने से, है ना। ऐसा करके हमारे अंदर होता ही है, वो हम सबके अंदर वो विचार ज़रूर होंगे ही। तो ऐसे यीशु मसीह यहाँ पे बोल रहे हैं कि वैसे लोगों को तुम मत बुलाओ, ऐसे करके वो बोल रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि जो भी हम कर रहे हैं, जो भी हम भोजन कर रहे हैं, जो हम कोई भी चीज़ हमारे जीवन में हम कर रहे हैं, तो वो हमें कैसे करना है, वो हमें कोई मकसद, उसका मकसद कैसा होना चाहिए कि हाँ हम उनको बुलाएँगे तो हमें उससे फ़ायदा होगा, हमको उससे बड़ा ही अच्छा फ़ायदा होगा, वो हमको कुछ ज़रूर अच्छी चीज़ ला कर देंगे या कोई हमारा काम हो जाएगा। ऐसे करके नहीं करना है, हमारे, हमारा मकसद वहाँ पे सही होना चाहिए, ऐसे करके यीशु मसीह यहाँ पे कहना चाह रहे हैं। और हमारा मकसद यहाँ पर सही होना चाहिए। हमें कैसे उनको बुलाना है, हमको प्रेम से लोगों को बुलाना है। जैसे हम उन लोगों को बुलाएँगे, कंगालों को, अंधों को, उनको बुलाएँगे तो हमको वहाँ से कुछ नहीं मिलेगा। तो हमारा मकसद सही होना चाहिए, हमारा दिल का जो मकसद है, हमारी जो विचार है वो सही होना चाहिए। क्योंकि इंसान लोग क्या करेंगे, इंसान लोग चेहरे को देखकर एक इंसान को वो जज करते हैं, न्याय करते हैं, लेकिन परमेश्वर हमारे दिल को देखते हैं, वो हमारे मकसद को वो जानते हैं। इसके लिए यहाँ पे यीशु मसीह ऐसे कह रहे हैं। तो हमें जो भी हम काम कर रहे हैं, हम हमारे जीवन में जो भी हम कर रहे हैं, हमें क्या करना है, हमारा मकसद सही होना चाहिए। हमें इंसानों को खुश करने वाला, हमें हमको मिलना चाहिए, ऐसा जीवन नहीं जीना है। हमको परमेश्वर को खुश करने वाला जीवन हमें जीना है। आजकल हम लोगों को इम्प्रेस कर कर उनको इम्प्रेस करते हैं, अरे वो इतने बड़े आदमी है, वो इम्प्रेस हो जाए तो कितना अच्छा है यार, वो इम्प्रेस हो जाए तो कितना अच्छा है, उनको बुलाएँगे हम। ऐसे बड़े-बड़े लोगों को वो लोग क्या करेंगे, ऐसे पार्टीज़ में, ऐसे अपने जीवन में वो जो भी उनको मक्खन लगाएँगे, उनको वो इम्प्रेस करने की वो कोशिश करेंगे, क्योंकि उनको इम्प्रेस करेंगे तो इनके लिए कोई ना कोई चीज़ अच्छी हो जाएगी, इनको कोई ना कोई एक लाभ हो जाएगा, इनके लिए बेनिफिट हो जाएगा। इसके लिए इन लोग क्या करते हैं, उनको जाके इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं, उनको बुलाते हैं, उनको वो करते हैं। लेकिन हमें किससे इम्प्रेस करना है? हमारे जीवन में हमें परमेश्वर को इम्प्रेस करना है, यीशु मसीह को हमें हमारा जीवन बिल्कुल उनको पसंदीदा एक जीवन होना चाहिए। जिसे परमेश्वर दाऊद के विषय में बोल रहे हैं कि दाऊद में मेरा बहुत ही प्रसन्न है, मतलब मुझे बहुत ही वो मन का प्रसन्न, मुझे प्रसन्न करने वाला, ऐसे करके वो दाऊद को बोलते हैं। तो हमारा जीवन भी बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। इन वचनों में हम यीशु मसीह के प्यार को भी हम यहाँ पर देख सकते हैं कि यीशु मसीह भी कैसे लोगों के लिए आए। वो इस दुनिया में बहुत ही, दुनिया में जो तुच्छ है, जो कमज़ोर है, जो छोटे हैं, जो कंगाल है, जो बीमारी में फंसे हुए हैं, जिनके अंदर दुष्ट आत्मा है, यीशु मसीह उनके लिए वो इस दुनिया में आए। वो कितना एक अगापे प्रेम से उन्होंने हमको प्रेम किया, एक शर्त बगैर का प्रेम। इसमें हमने कुछ दिया क्या? हमने हम कुछ नहीं दे सकते हैं। उन्होंने यीशु मसीह ने हमसे इतना प्रेम किया है, इतना प्यार किया है, उस प्यार के बदले हम कोई भी उनको कुछ नहीं दे सकते। उतना ऐसे उसके कंपैरिजन में, उसके कंपैरिजन में कोई भी चीज़ हम उनको नहीं दे सकते। लेकिन यीशु मसीह ने, परमेश्वर ने हमसे उतना प्रेम किया है, तो यीशु मसीह इसके लिए वो हमको भी उस प्रेम को वो वहाँ पे दिखा रहे, वहाँ पे उनका प्रेम वहाँ पे वो दर्शा रहे हैं, उनका प्रेम वहाँ पे प्रकट हो रहा है कि हमको भी कैसे क्या करना है, हमको भी एक, एक सेल्फिशनेस के साथ हर चीज़ हमको नहीं करना है, एक स्वार्थीपन के साथ हमें नहीं करना है, एक अगापे प्रेम के साथ, एक प्यार, एक प्रेम के साथ हम जो भी कर रहे हैं उसको हमें प्रेम के साथ करना है। मतलबी तरीके से हमें हर चीज़ नहीं करना है। यीशु मसीह के प्रेम से भरकर हमें कोई भी काम को हमें करना है, ऐसे लोगों को हमें मिलना है, उनको यीशु मसीह के बारे में बताना है। काफ़ी सारे लोग तो ऐसे मदद करने वाला सेवकाई वो लोग करते भी ऐसे देते हैं लोगों को, लेकिन वो भी हमारा मकसद कैसा होना चाहिए, एक सही मकसद होना चाहिए, एक प्रेम के साथ करना चाहिए, एक स्वार्थीपन के बिना प्रेम के साथ, यीशु मसीह के प्रेम के साथ हमें उस काम को हमें करना चाहिए। यीशु मसीह इसके लिए यहाँ पे बोल रहे हैं, जो भी तुम भोजन रखो तो ऐसे लोगों को बुलाओ।
ताकि उन लोग तुमको कुछ नहीं दे पाएँगे। वो लोग हम अगर उनके पास नहीं है, उन कुछ है नहीं, तो वो हमको कैसे दे पाएँगे? वो हमको कुछ नहीं दे पाएँगे। लेकिन हमें ऐसे निराश नहीं हो जाना है कि अरे यार हम तो देते रहते हैं, हमें तो कुछ नहीं मिलता है, ऐसे करके हमें निराश नहीं हो जाना है। यीशु मसीह यहाँ पे एक हमको हमारे लिए भी एक बात को बोल रहे हैं कि आपके लिए वो लोग तो नहीं दे पाएँगे, लेकिन आपके लिए स्वर्ग में बड़ा हमारे लिए प्रतिफल है, हमारे लिए बड़ा ही स्वर्ग में बहुत बड़ा हमारे लिए प्रतिफल है। तो आज हम भी हमारे जीवन में कोई भी काम को एक स्वार्थीपन के बिना, मेरा नाम ऊँचा हो, मेरा नाम बढ़े, ऐसे नहीं करना चाहिए। हमें हमारा जीवन में जो भी हम काम कर रहे हैं, हमें पहले तो परमेश्वर को एक खुश करना है, उनको खुश करना है, उनको जो चीज़ें पसंद है, उनको प्रसन्न करने वाला जीवन हमको जीना है। तो वो पवित्र आत्मा के द्वारा हम जी सकते हैं। वो पवित्र आत्मा ही हमको मदद करेंगे। यीशु मसीह हमें वैसे जीवन जीने के लिए वो हमें मदद करेंगे। जब हम उनके प्रेम से भरेंगे तब हम प्रेम को लोगों को भी दे पाएँगे और उनके प्रेम से भरकर हम जो भी काम कर रहे हैं सच्चाई के साथ, प्रेम के साथ हमें करना है। जैसे हम एक वचन में भी पढ़ते हैं, मत्ती 25:35 से हम पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं भूखा था और तुमने मुझे खाने को दिया, मैं प्यासा था और तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेशी था और तुमने मुझे अपने घर में ठहराया, मैं नंगा था और तुमने मुझे कपड़े पहनाए, मैं बीमार था और तुमने मेरी सुधि ली, मैं बंदीगृह में था और तुम मुझसे मिलने आए। तब धर्मी उसको उत्तर देंगे, हे प्रभु, हमने कब तुझे भूखा देखा और खिलाया, या प्यासा देखा और पानी पिलाया? हमने कब तुझे परदेशी देखा और अपने घर में ठहराया, या नंगा देखा और कपड़े पहनाए? हमने कब तुझे बीमार या बंदीगृह में देखा और तुझसे मिलने आए? तब राजा उन्हें उत्तर देगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुमने जो मेरे इन छोटे से छोटे भाइयों में से किसी एक के साथ किया, वह मेरे ही साथ किया। मैं बीमार था, मुझको आपने पूछा, मेरी सुधि ली, मेरे को याद किया, ऐसे करके वो धर्मी लोगों को देखकर बोलेंगे। तब इसका मतलब तो यीशु मसीह उसके बाद बोलते हैं कि जो भी तुमने छोटों से छोटे भाइयों में, मेरे छोटे भाइयों में से तुमने किसी के साथ भी जो किया वो मेरे ही साथ किया है। तो, तो जो भी हम छोटे से छोटे लोगों के साथ हम कर रहे हैं वो हम किसके, किसके साथ करने जैसा है? हम यीशु मसीह के साथ वो हम करने जैसा है। हम कोई छोटे से छोटे को हम पानी पिला रहे हैं तो हम यीशु मसीह को पानी पिला रहे हैं। हम छोटे में से छोटे को किसी कंगाल को या अंधों को किसी को भी हम अपने बोझ में बुला रहे हैं, उसका मतलब कैसा है, हम यीशु मसीह को ही अपने बोझ में बुला रहे हैं। तो हम जो भी काम कर रहे हैं हमें प्रेम के साथ करना है। यीशु मसीह हमसे कितना प्रेम किए हैं, हमें उनके पद चिन्हों पर हमें चलना है, उनके प्रेम को हमें स्वीकार करना है। यीशु मसीह ने हमसे कितना प्रेम किया है, वो हमसे कितना प्रेम करते हैं, तो हमें भी लोगों से वो प्रेम करना है। उनके प्रेम से भरकर हमें लोगों को प्रेम करना है। तो आज हमारे अंदर जो भी घमंड है उसको हमें तोड़ना है। मैं, मेरा नाम मेरे लिए फ़ायदा होना चाहिए, सेल्फिशनेस उसको तोड़ना है। जो हम स्वार्थीपन में रहते हैं, अरे इनको बुलाएँगे, इनके साथ हम मेल रखेंगे तो हमारा कैसा वो होगा, इनसे मुझे थोड़ी कुछ फ़ायदा होगा, ऐसा नहीं। अगर यीशु मसीह ऐसे बोले होते तो तब तो हम कहाँ पे हम होते भी नहीं। यीशु मसीह तुच्छ और कंगालों के साथ वो वो रहे, वो वहाँ पे रहे, वो लोगों के साथ, वो वहाँ पे वो उन्होंने हम हमको चुन लिया है। हम भी कैसे थे पहले, हम दूर थे, हम परमेश्वर के विरोध थे, हम दलदल में, हम कीचड़ में फंसे हुए थे, लेकिन यीशु मसीह हमारे लिए वो आए, उन्होंने हमको छुड़ाया, हमको उनके प्रेम दिया, हमको उन, उन्होंने हमसे एक शर्त बगैर प्रेम हमसे उन्होंने किया, अगापे प्रेम उन्होंने हमसे किया, उन्होंने अपना जीवन तक हमारे लिए दे दिया है। तो आज हम परमेश्वर के लिए वो जीवन जीना है, परमेश्वर को खुश करने वाला वो जीवन जीना है, और यीशु मसीह के बारे में लोगों को और भी हमें बताना है, उनके प्रेम को और भी बताना है। तो जब हम उनके प्रेम से भरेंगे तभी हम यीशु मसीह के जैसे वो जीवन को हम जी पाएँगे। तो आज हमने यीशु मसीह के प्रेम को पाया है, उसको आज हम देने वाले बनेंगे। यीशु मसीह हमसे कितना प्रेम करते हैं, परमेश्वर ने हमसे कितना प्रेम किया है, तो उस प्रेम से आज भी हम लोगों को प्रेम करेंगे। हमारे पास यीशु मसीह आए तो हमें भी लोगों के पास जाना है, यीशु मसीह के प्रेम को हमें प्रकट करना है। अभी हम ही है इस दुनिया में, उनके प्रेम को दिखाने वाले यीशु मसीह ने हमको चुन लिया है कि हम उनके प्रेम को प्रकट करें, कि वो कितना हमसे प्रेम करते हैं, उस प्रेम को हम प्रकट करें। तो हमें प्रकट करना है यीशु मसीह के प्रेम को।
हम प्रार्थना करेंगे। है स्वर्गीय पिता परमेश्वर, पिता आप हमसे कितना प्रेम करते हो पिता। यीशु मसीह आपने हमारे लिए अपना जीवन तक दे दिया, अपने अपना पूरा पूरा लहू हमारे लिए बहा दिया। आपके प्रेम के लिए धन्यवाद पिता। पवित्र आत्मा, आपने जो वचनों के द्वारा हमसे बात किया, प्रेम के बारे में आपने हमको सिखाया, उसके लिए धन्यवाद पिता। हमारे अंदर जो भी घमंड का गढ़ है उसको हमें तोड़ने के लिए आप मदद करो, मेरे को मदद करो, जो भी सुन रहे हैं उनको आप मदद करो। पवित्र आत्मा, आपके प्रेम से हम भर जाए यीशु मसीह, और इस प्रेम को दुनिया को हम प्रकट करने वाले बने। एक मतलबी रिश्ते से नहीं, एक सही में एक प्रेम के साथ हम करने वाले बने पिता। एक सच-, सच्चाई प्रेम के साथ, आपके प्रेम के साथ हम हर एक काम को हमें करने के लिए मदद करो। यीशु मसीह के नाम से मांगते हो पिता, आमीन।